आज हम सेकेंड ईयर की NCERT बायोलॉजी का <clears throat> पहला chapter SEXUAL REPRODUCTION IN FLOWERING PLANTS पढ़ाने जा रहे हैं और उसमें कुछ इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं जो कि आपको बताना ज़रूरी है। कल हम इसके बारे में और डिटेल से आपको बताएंगे और आज आप थोड़ा ब्रीफ में समझिए। सबसे पहले <clears throat> किसी भी फ्लावर का जो है पेडिसल स्टॉक होता है जिसके ऊपर आपके फ्लोरल वर्ल लगे होते हैं, ठीक है। Pedicel is the stalk of a flower, तो ऐसे फूल को हम पेडिसलेट फ्लावर कहते हैं, और जिसमें यह नहीं होता है उसे हम सेसाइल फ्लावर कहते हैं। ओके, पहला टर्म हो गया स्टॉक ऑफ फ्लावर पेडिसल। दूसरा देखिए thalamus. Thalamus is a swollen tip, ठीक है, और ए रिसेप्टिकल और a highly condense stem where, जहां पर पुष्प के चक्र चारों ओर लगे होते हैं, फ्लोरल वॉल्स आर अटैच, उसे हम थैलेमस कहते हैं। ओके, तीसरा टर्म देखिए कैलिक्स। ये सबसे पहला बाहर का एसेसरी सहायक चक्र होता है जिसकी यूनिट सेपल होती है। ओके, तीसरी चीज कोरोला, ये आपका सेकंड एसेसरी वर्ल है जिसके यूनिट जो होती है पेटल होती है। और उसके बाद एंड्रोशियम और गाइनोशियम, ये दोनों जो है एसेंशियल वर्ल होते हैं, आवश्यक चक्र होते हैं, जिसमें ए जो है वो एंड्रोशियम पहला एसेंशियल चक्र है जिसकी यूनिट होती है स्टामन। गाइनोशियम आपका सबसे इनर मोस्ट जो है एसेंशियल वर्ल होती है जिसकी यूनिट कार्पल या पिस्टल होती है। लेकिन आज हम आपको एंड्रोशियम के स्टामन के बारे में कुछ हिस्से के बारे में बात कर रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया है अभी। ये देखिए एंड्रोशियम की यूनिट जो होती है वो स्टामन होती है, और ये सवाल कई बार आपके NEET में आ चुका है। इसका जो नीचे का हिस्सा जो थैलेमस से जुड़ा हुआ होता है उसको हम प्रोक्सिमल एंड कहते हैं। अच्छी तरह से नोट करते जाइएगा, दोहराते जाइएगा। और ऊपर का हिस्सा जहां पर हमारा फर्टाइल पार्ट है, ये स्टेराइल पार्ट जो होता है ये इसका जो है फिलामेंट कहलाता है, दिस इज नोन फिलामेंट, ठीक है। तो किसी भी स्टामन के मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जो होते हैं वो हम आपको बता रहे हैं। पहले आपका फिलामेंट है, फिर उसके बाद बीच में कनेक्टिव आता है, वेस्कुलर टिश्यू होते हैं जिसके चारों ओर एंथर सैक लगे होते हैं।
एंथर जो है ये फर्टाइल पार्ट स्टेमन का है और फिलामेंट जो है वो स्टेराइल पार्ट का है, जिसमें दो पोलर स्ट्रक्चर है, इसका प्रॉक्सिमल एंड और आपका डिस्टल एंड होता है। ठीक है, अब इस कनेक्टिव से जो एंथर सेक जुड़े होते हैं उनको हिस्सा मैंने थोड़ा सा हिस्सा आपके सामने लिया हुआ है कि एंथर सेक की वाल में बाहर से अंदर आने पर कितने चक्र, कितनी लेयर हमें परतें मिलती हैं, वो हम आपको एक एक करके बता रहे हैं। देखिए, सबसे पहले किसी भी एंथर सैक में, जिसे हम माइक्रोस्पोरेंजियम भी कहते हैं, ठीक है, तो डाइथीकस होता है आपका स्टामन जो होता है, तो उसमें आपकी टेट्रास्पोरेंजियम, चार माइक्रोस्पोरेंजियम होती हैं, दो ऊपर लगी होती है, दो नीचे लगी होती हैं, कनेक्टिव टिश्यू के साथ जुड़ी हुई। उसमें बाहर से जब अंदर की ओर पाएंगे तो सबसे पहले आपको एपिडर्मिस मिलती है। Remember, epidermis is the outermost layer of a anther sac या माइक्रोस्पोरेंजियम की। दूसरी लेयर जो है वो आपकी है एंडोथीसियम, ठीक है, और तीसरी जो है दो या तीन लेयर जो होती है वो वाल लेयर्स होती हैं, ठीक है। पहला एपिडर्मिस हो जाता है, I can write here epidermis, okay, और ये रहा आपका एंडोथीसियम, ठीक है, और तीसरा रहा ये आपका वाल लेयर। अब जरा सवाल देखिए, ठीक, आपके सामने जो है पहली वाली single layered epidermis, endothecium single layered, लेकिन दोनों में अंतर क्या है? पहली वाली में कोई थिकनिंग नहीं है, जबकि दूसरी वाली में थोड़ी थिकनिंग है, मोटी भित्ति है जो कि साफ दिखाई दे रही है एंडोथीसियम। तीसरी वाली जो है वाल लेयर होती है जिसमें दो से तीन लेयर्स होती हैं थर्ड नंबर पर। इसके बाद चौथे नंबर की जो आती लेयर है वो है आपकी टेपेटम। बहुत अच्छी तरह से आपको याद करना होगा, ये देखिए टेपेटम। रिमेंबर, टेपेटम जो होती है वो न्यूट्रिटिव लेयर है और किसका न्यूट्रिशन करती है? डेवलपिंग पॉलिन ग्रेन का जो है पोषण करती है, इसलिए इसको न्यूट्रिटिव लेयर कहते हैं। बहुत सारी चीज़ें हम आपको बाद बताएंगे। और अंदर जो होता है वो होता है आपका स्पोरोजेनस टिश्यू होता है, जिसके अंदर स्पोर मदर सेल होते हैं और स्पोर मदर सेल डिप्लॉयड होते हैं, जिसमें आपकी रिडक्शन डिवीजन होती है और रिडक्शन डिवीजन होकर के स्पोर टेट्राड बनता है और इस तरह से आपके चार माइक्रोस्पोर बनते हैं। उस चार माइक्रोस्पोर में हर माइक्रोस्पोर जो है वो कन्वर्ट होता है किसमें? पॉलिन ग्रेन में। याद रखिए, microspore is the first cell of male gametophyte of flowering plants, okay, and pollen grain is the male gametophyte of flowering plant, may be two celled और मे बी थ्री सेल्ड। और आज हमारा टॉपिक जो है वो आपके सामने है NEET बायोलॉजी के लिए या C S I R U P S C higher education service commission के लिए, वो है आपका endothecium. Remember, endothecium is a layer है, किसकी है लेयर?
पॉलिन सैक की, ठीक है, एंथर सैक की या स्टैमन की, तो ये देखिए इसलिए एंथर लिखा हुआ है, ठीक है। ये जो डायग्राम आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे ये देखिए एपिडर्मिस आउटर मोस्ट लेयर है, सेकंड लेयर जो है मैंने ये पहला नंबर, फर्स्ट नंबर और ये आपका दूसरा नंबर, ये है आपकी एंडोथीसियम। तो यह क्या एंडोथीसियल सेल्स हैं ये। इसके अंदर ये देखिए क्या है, टेंजेंशियल वॉल है, थिकनिंग है, अंदर की तरफ साइडों में वालों में मोटी मोटी भित्ति का जमाव है। और ये जमाव किसका होता है, ये होता है अल्फा सेल्यूलोज का होता है, ठीक है। और इसीलिए मैंने नीचे लिख दिया endothelial cell showing fibrous bands, ठीक है। अगर आपसे पूछता है कि एंथर के सैक के वाल में, ठीक है, ये थिकनिंग या आपके फाइब्रस थिकनिंग किस लेयर में पाई जाती है, your answer is endothecium. Okay, अब आपको कंफर्म करने के लिए, रिवाइज करने के लिए मैं इनको सिस्टमेटिकली सारे पॉइंट आपको बता रहा हूं। All the important competitive examination के लिए वो आपके सामने सवाल मौजूद हैं। जरा देखिए क्या है। अगर कोई पूछता है व्हाट इज एंडोथीसियम, तो इसका जवाब जरा देखिए क्या है, ए सिंगल मल्टी लेयर्ड, या तो सिंगल लेयर्ड होती है लेकिन कुछ में मल्टी लेयर्ड भी है, कोई दिक्कत। ए सिंगल और ए मल्टी लेयर्ड फाइब्रस बैंड, क्योंकि इसमें फाइब्रस बैंड होते हैं, किसमें, एंथर की वॉल में, कोई दिक्कत। दूसरा पॉइंट देखिए, इसका ओरिजिन कहां से होता है, originate from the parietal layer of archesporium. याद रखिए एपिडर्मिस के नीचे जितने भी होमोजेनस मास होता है माइक्रोस्पोरेंजियम में, उसे हम आर्किस्पोरियम कहते हैं। आर्किस्पोरियम स्पोरोफिटिक टिश्यू है जिससे अंदर इंटरनली बहुत सारी वॉल लेयर और स्पोरोजेनस टिश्यू से आपके माइक्रोस्पोर मदर सेल बनते हैं, ठीक है, पेरेंट स्पोरोफिटिक सेल है। तीसरा पॉइंट देखिए, फाइबर जो होते हैं एराइज फ्रॉम इनर, अंदर वाली भित्ति की तरफ से जो है लिखे टेंजेंशियल वाल पर लगे होते हैं, और ये थिकनिंग किसकी बनी होती है, अल्फा सेलुलोज की बनी होती है। आगे देखिए, ये जो आपकी फाइब्रस लेयर है एंडोथीशियम जो है, ये हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर है। पहले ये काफ़ी खूब मोटी होती है, वाटर का एब्जॉर्प्शन करके स्टामन काफ़ी यंग होते हैं बिफोर डिहिसेंस, ठीक है। लेकिन अगर उनका स्फुटन कराना है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है, टू रिलीज पॉलन ग्रेन, तो वो कैसे करेंगे, उसके लिए जो है हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होती है और ये सहायता करती है किसके, पॉलन ग्रेन के स्फुटन में, यानी स्प्लिटिंग ऑफ एंथर्स में, और पॉलन ग्रेन जो है मैच्योरिटी पे रिलीज हो जाते हैं। तो बहुत ही शॉर्ट में वंस अगेन हम रिपीटिंग फिर से दोहरा रहे हैं कि एंडोथीसियम एक फाइब्रस लेयर है जो किसी भी एंथर सैक के डिहिसेंस में या स्फुटन में हिस्सा लेती है और पॉलन ग्रेन जो है वो रिलीज करती है। बाद में सिकुड़ जाती है, सिकुड़ने से स्टोमियम खुल जाता है और पॉलन ग्रेन हवा में बाहर आ जाते हैं। Thank you very much, this is all for today.